और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चालाकी कर दी। एक्चुअली क्या है ना कि मैं हमेशा क्या करती हूँ, सबसे पहले मैंने अभी तक इनकी पैकेजिंग भी नहीं खोली है। अरे भाई, आ गए आप सब। Hello this is Priyanjali welcome to my channel so guys आज की वीडियो में हम क्या बनाने वाले हैं वो तो आपको थंबनेल और टाइटल देख के पहले ही पता चल गया होगा। हाँ भाई, तुम शोर कर लो, पूरा शोर कर लो बट मैं तो फिर भी वीडियो बनाऊँगी। भाई साहब, मैं शोर से इतना ज़्यादा परेशान हूँ ना, मैं बता नहीं सकती मैं क्या करूँ। कोई बात नहीं प्लीज़ इस गंदे से साउंड को इग्नोर कर देना। सो गाइस जैसा कि मैंने कहा है कि आज हम बनाने वाले हैं बहुत सारे स्टिकर्स यस गाइस तो वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप एक तो double sided tape के साथ कैसे स्टिकर्स बना सकते हो और एक बिना double sided tape के कैसे बिल्कुल मार्केट की तरह स्टिकर्स बना सकते हो। तो इसीलिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। सो, चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपने स्टिकर्स बनाना। तो सबसे पहले तो स्टिकर बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक पेपर। तो मेरे पास ना ये स्केच बुक है जिसमें से मैं हमेशा पेपर्स लेती हूँ, क्योंकि इस स्केच बुक के पेपर्स ना इतने ज़्यादा अच्छे हैं ना कि क्या ही बताऊँ, मुझे इनमें काम करने में बहुत मज़ा आता है। तो चलो फटाफट से इसी में से मैंने एक पेपर ले लिया है और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चालाकी कर दी। एक्चुअली क्या है ना कि मैं हमेशा क्या करती हूँ, सबसे पहले सारे डिज़ाइन को पहले तो यहाँ पे रफ तरीके से बना लिया और अब लूँगी मैं ये वाली शीट और इसके अंदर रख के बस पेंसिल से छपाई कर दूँगी।
और आप सब देख सकते हो कि पेपर पे कितना अच्छा प्रिंट हो गया है यार।
पहला स्टिकर मैं बना रही हूँ अपने मग जैसा। एक्चुअली मुझे ना गर्मियों में कोल्ड कॉफ़ी ओरियो शेक पीना इतना ज़्यादा पसंद है कि मैं क्या बताऊँ कि मैं ना इस मग के बिना रह ही नहीं पाती, ये मेरा फेवरेट है।
तो फटाफट से मैंने अपनी पेंसिल को यहाँ पे ले लिया है और जो भी मैंने ट्रेस किया है उसको आसानी से पेंसिल की हेल्प से मैं यहाँ पे ड्रॉ कर दूँगी।
और मतलब भाई साहब देख रहे हो कितना ज़्यादा आसान प्रोसेस हो गया है।
तो ये वाली ट्रिक तो आप ज़रूर ट्राई करना। तो फटाफट से मैंने यहाँ पे अपने मग को आइस क्यूब से भी भर के रेडी कर दिया है। अब बनाते हैं अपना दूसरा वाला स्टिकर। सही में यार मुझे ना कोल्ड कॉफ़ी वगैरह इतना पीने का शौक है कि मैं बस वही ड्रॉ करे जा रही हूँ हर जगह। नेक्स्ट मैंने सोचा चलो कुछ हटके बनाते हैं, तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ एक पोलरॉइड कैमरा। कभी मैंने ज़िंदगी में आज तक खरीदा तो नहीं है, लेकिन यार ड्रॉ तो कर ही सकते हैं ना। और इनको इतना परफेक्टली ड्रॉ कर पा रही हूँ क्योंकि मैंने पहले ट्रेस कर लिया था। लो भाई हमारे यहाँ पे कैमरा तो बन के रेडी है। अब बनाते हैं एक इससे मिलता जुलता ही एक और कैरेक्टर। सीडी को कैरेक्टर तो हम नहीं कहेंगे यार, मैं भी पता नहीं कैसी बकवास करे जा रही हूँ। तो चलो फटाफट से अब थोड़ी सी खाने पीने की चीजों पे भी ध्यान देते हैं। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ एक पिज्जा का स्लाइस। है प्रियांजलि, तुमसे एक स्लाइस नहीं बोला जा रहा। खैर कोई बात नहीं, अब खाने पीने की चीजें बन रही हैं और गर्मियों में आइसक्रीम को हम भूल जाएं ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो फटाफट से मैंने यहाँ पे सारे स्टिकर्स को ड्रॉ कर लिया है जो जो मुझे अच्छे लगे।
तो अब बारी है इनको रंगीन बनाने का। तो इसके लिए आज मैं यूज करने वाली हूँ डॉम्स के ये क्या है इनका नाम, हाँ डॉम्स के ये ट्यूब्स कलर। और आप सब देख सकते हो कि मैंने अभी तक इनकी पैकेजिंग भी नहीं खोली है, मैंने इनको न्यू लिया है।
तो आओ अब इनको साथ में अनबॉक्स करते हैं। तो इस बॉक्स में मुझे मिले हैं टोटल 12 वाटर कलर्स और इसके साथ मुझे मिला है एक ये ब्रश भी फ्री। तो आओ चलो फटाफट से इसी से पेंट करना शुरू करते हैं। भाई साहब एक बात तो माननी पड़ेगी कि इस ब्रश की क्वालिटी ना टेन ऑन टेन है।
है।
मतलब यार क्या स्मूथ चल रहा है ये पेपर के ऊपर। तो भाई मैंने तो अपना मग भरा है कोल्ड कॉफी से, आप होते तो आप अपना मग किससे भरते?
फटाफट दो।
फटाफट से कमेंट में बता दो। अब हमारी कॉफी थोड़ी इसमें रियलिस्टिक सी लगे इसीलिए थोड़ी सी डिटेल्स भी ऐड कर देंगे। देख रहे हो थोड़ी सी डिटेल्स ऐड करने से ही हमारी पेंटिंग में कैसे जान सी आ जाती है। थोड़ी सी रियलिस्टिक पेंटिंग बनाने के लिए बस आपको कलर के शेड का पता होना जरूरी है।
थोड़ी
अब मुझे मेरी कोल्ड कॉफी बिना आइस क्यूब्स के तो अच्छी लगेगी नहीं, तो इसीलिए फटाफट से ढेर सारे आइस क्यूब्स बना लेते हैं। और अब इसके हैंडल को पेंट करना कैसे भूल सकते हैं यार।
और
स्ट्रॉ लगाने के बाद हमारा जार तो कंप्लीट है। चलो अब दूसरी वाली कॉफी में भी रंग भर देते हैं।
तो
जाहिर सी बात है हमारी कॉफी का कलर तो ब्राउन ही होता है, तो मैंने इसको भी ब्राउन पेंट कर दिया। सारी चीजें तो ब्राउन कलर से पेंट करेंगे नहीं, वरना बहुत ज्यादा बोरिंग हो जाएगा, इसीलिए मैंने इस कैमरे के लिए चूज किया है ये पिंक कलर। इसको मैं जब कलर कर रही थी तो सोच रही थी बस हल्का सा पेस्टल कलर ही करूंगी, लेकिन भाई साहब मुझसे कोई चीज ढंग से थोड़ी होती है।
लेकिन
डिटेल ऐड करते करते मैंने इतना ज्यादा इसको डार्क कर दिया कि पूछो ही मत। देख रहे हो पूरा कैमरा मैंने डार्क पिंक कलर का बना दिया। पर कोई बात नहीं, अभी तो काफी सारे स्टिकर्स बचे हैं, तो चलो उनमें फटाफट से पेंट कर लेते हैं।
पर
मैं ना सीडी को बहुत ही क्यूट सा बनाना चाहती हूँ, आई मीन यूज कर रही हूँ मैं यहाँ पे थोड़े से मिनिमल कलर्स। आप चाहो तो वैसे कोई और कलर भी यूज कर सकते हो, मैं तो वाटर कलर्स इसलिए यूज कर रही हूँ क्योंकि आज मेरा मन था। और मैं कितनी ज्यादा बातें बनाती जा रही हूँ आपसे, आप सब सोचते होंगे कि मैं कितना ज्यादा बोलती हूँ, पर देखो यार अगर मैं बोलूंगी नहीं तो आप सब बोर हो जाओगे, और बोर हो जाओगे तो मेरी वीडियो को एंड तक बिल्कुल भी नहीं देखोगे। तो चलो अब बारी है अपने पिज्जा को रंगीन बनाने की। तो सबसे फेवरेट तो मेरा ये पिज्जा ही है, तो इसमें मैं बहुत ही ज्यादा क्यूट सा कलर भरना चाहती हूँ।
I mean
थोड़ा ऐसा बनाना चाहती हूँ जैसे कि बिल्कुल रियल सा लगे।
और आप लोगों को सब कुछ डिटेल से समझ में आए, इसीलिए मैंने वीडियो को बिल्कुल भी कट नहीं किया है।
तो पिज्जा को रियलिस्टिक लुक देने के लिए सबसे पहले तो मैंने उसके बेस में भर दिया ये येलो कलर।
और अब
अब बारी है अपने पिज्जा को अपने फेवरेट टॉपिंग से भरने की। वैसे आप सबकी फेवरेट टॉपिंग क्या है पिज्जा की, फटाफट से कमेंट में बता दो। मैं तो भाई अपने पिज्जा को ग्रीन वेजेस से पूरा फिल कर दूंगी। अब बारी है अपने लास्ट स्टिकर को पेंट करने की, मतलब हमारी क्यूट सी आइसक्रीम।
इस
इसको भी मैं डिफरेंट डिफरेंट कलर से पेंट कर दूंगी, जैसे कि इसकी नीचे वाली लेयर में मैंने किया है ग्रीन कलर, देन उसके बाद किया है ये ऑरेंज कलर। पता नहीं क्यूट के नाम पे मुझे बस मेरे दिमाग में एक पिंक कलर ही आता है, तो मैं इसमें पिंक कलर ही कर दूंगी। और हर्ट में भरूंगी मैं ये रेड कलर। और देखो भाई मैं कितनी ज्यादा क्लमसी हूँ, मतलब बाकी स्टिकरों को पेंट करने के चक्कर में मैंने अपनी कॉफी फैला दी।
अब
इसको तो ठीक करना पड़ेगा ना, तो फटाफट से मैंने यहाँ पे पूरी कॉफी की बोतल में व्हाइट कलर कर दिया। और लो भाई सारे स्टिकर्स बनकर रेडी हैं। नहीं नहीं अभी रुक जाओ, अभी कहाँ यार, अभी कहाँ कंप्लीट हुए हैं बताओ, बिना डिटेलिंग के कोई चीज कंप्लीट हो सकती है क्या? एक तो तरीका है कि मैं इसको कॉम्प्लिकेटेड करके ब्रश की हेल्प से ही इसकी डिटेल ऐड करूं, और दूसरा सबसे आसान तरीका है कि मैं यहाँ पे जेल पेन का इस्तेमाल करूं। अब मैं ठहरी आलसी लड़की, तो भाई मैं तो ब्रश का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करने वाली। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है अपना दस रुपए वाला ये जेल पेन और फटाफट से इनके आउटलाइन करना स्टार्ट करूँगी। वैसे आप चाहो तो यहाँ पे ब्लैक स्केच का भी इस्तेमाल कर सकते हो।
पर
मुझे ब्लैक स्केच पेन बिल्कुल भी नहीं पसंद क्योंकि उसकी निब ना काफ़ी ज़्यादा मोटी होती है।
तो
इतनी पतली पतली लाइन तो बिल्कुल भी नहीं बनती उससे। इसीलिए मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है अपना ये जेल पेन। और देख रहे हो आप सब, बस थोड़ी सी आउटलाइन करने से ही हमारे स्टिकर में कैसी जान सी आ गई है। ये कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं अब।
तो
लो भाई, हमारा ये स्टेप भी बस कंप्लीट होने वाला है। फटाफट से आइसक्रीम को कंप्लीट कर दिया है और देख रहे हो सारे स्टिकर्स बन के रेडी हैं। नहीं भाई, ये अभी भी स्टिकर नहीं बने हैं तो इनको स्टिकर वाला लुक देने के लिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ ये ट्रांसपेरेंट वाला टेप। इससे हमारे स्टिकर्स शाइनी लगेंगे। फटाफट से सारे स्टिकर्स को मैंने टेप कर दिया है। अब बारी है इनको अच्छे से कट करने की। तो सारे स्टिकर को मैं इसी तरीके से सीजर की हेल्प से नीटली कट कर लूँगी और हमारे प्यारे से क्यूट से स्टिकर बन गए हैं यार। ये कितने ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं आई मीन बट अभी भी इनमें एक कमी बाकी है।
तो सारे स्टिकर्स मैंने यहाँ पे कट कर लिए हैं, लेकिन जब तक ये चिपकेंगे नहीं, तब तक स्टिकर्स कैसे बनेंगे यार? तो मैंने ले लिया है ये double sided tape तो इसकी हेल्प से हम अपने स्टिकर्स को चिपकाने वाले हैं।
तो हाँ भाई फ़र्स्ट मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ये double sided tape तो फटाफट से इसकी एक स्ट्रिप को लेके कुछ इस तरीके से चिपका देंगे देन एक्स्ट्रा पार्ट कट कर देंगे और हमारा पहला स्टिकर बस बनने ही वाला है। और हाँ भाई साइड के एक्स्ट्रा टेप को भी कट करना है।
सेकंड है मेरे पास ये नेम लेबल्स गाइस ये वही नेम लेबल्स हैं जो आप अपनी नोटबुक के ऊपर पेस्ट करते हो।
तो अगर आपके पास ये double sided tape नहीं है तो दूसरा तरीका ये है कि नेम लेबल्स के ऊपर हम इस स्टिकर को फेविकॉल की हेल्प से चिपका देंगे और नीटली कट कर लेंगे। और देखो भाई मार्केट जैसा स्टिकर बनके रेडी है।
और
ऐसे ही मैंने सारे बना लिए हैं।
एंड हमारे सारे स्टिकर्स बनकर एकदम रेडी है। आई तो लव देम यार मतलब ये कितने ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। फटाफट से इनकी स्टिकनेस चेक करके देखते हैं, जिसके लिए मैं इनको चिपकाने वाली हूँ अपने हाथों के ऊपर। अरे भाई निकल जा, ये टेप तो बड़ा अड़ियल है, निकल ही नहीं रहा। भाई निकल जा प्लीज़ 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 सबसे पहले मेरे पास ये पोलरॉइड कैमरा इसको मैं स्टिक करने वाली हूँ अपने इस हैंड के ऊपर। And oh my god look at this यार, कितने ज़्यादा क्यूट है। फटाफट से अपना फेवरेट वाला स्टिकर जल्दी से कमेंट कर दो और मेरा तो सबसे फेवरेट वाला ये पिज्जा वाला स्टिकर है। भाई बचपन में ना वो टॉफी जो आती थी ना, उसमें बहुत सारे टैटू निकलते थे तो वो भी हम अपने हाथ पे चिपका लेते थे और कितना ज़्यादा मज़ा आता था। लेकिन मेरे मम्मी पापा मुझे हमेशा डांटते थे, कहते थे कि उन स्टिकर्स की वजह से आपकी स्किन भी बाहर आ जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। सो गाइस आज की वीडियो के लिए तो बस इतना ही। आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दो, फटाफट से चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो और आप बेल बटन दबाना भूल जाते हो, फटाफट से वो भी दबा लो ताकि अगली वीडियो जब मैं डालूँगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट क्रिएटिव वीडियो में। Till then take care bye bye.